Students, welcome to all of you. Your science and maths teacher Nancy here. So today we are gonna start our sixth chapter Square and Square Roots of class 8th. हमें पता है कि Square क्या होता है, Square Roots क्या होते हैं। किसी भी डिजिट का अगर मुझे Square निकालना है तो मैं क्या करती हूँ, उसको डबल कर देती हूँ। कैसे? जैसे कि वन का Square अगर मुझे निकालना है तो मैं क्या करूँगी, one multiply one that is one. Two का Square निकालना है तो two multiply two that is four. तो जब मैं किसी भी डिजिट का डबल करके उसे मल्टीप्लाई करती हूँ तो वो उसका Square होता है। जैसे फोर का Square सिक्सटीन, सिक्स का Square thirty six, nine square eighty one, ten square hundred, इससे आगे भी हो सकते हैं। तो मुझे किसी भी चीज़ का Square निकालने के लिए उसे डबल करना पड़ता है। इसके बाद मुझे कैसे पता लगेगा कि कोई भी जो डिजिट मेरे पास गिवन है वो एक Perfect square है? तो किसी भी डिजिट को Perfect square होने के लिए उसके Unit digit यानी कि एंड में क्या आना चाहिए, या फिर वन, फोर, नाइन, सिक्स, फाइव या फिर ज़ीरो, यानी कि one, four, nine, six, five, double zero या फिर फोर टाइम ज़ीरो या सिक्स टाइम ज़ीरो, यानी कि वो इवन फॉर्म में होने चाहिए। टू ज़ीरोज़ हैं यानी कि टू क्या है, इवन नंबर, फोर ज़ीरोज़ हैं यानी कि फोर क्या है, इवन नंबर, सिक्स भी आ सकती है, एट भी आ सकती हैं। तो ज़ीरोज़ जो है इवन नंबर की फॉर्म में होनी चाहिए। अगर यहाँ पर थ्री ज़ीरोज़ होती तो वो एक Perfect square नहीं माना जाता। सो हम फर्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। What will be the unit digit of the squares of the following numbers. वो क्या क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि मेरे पास एक डिजिट गिवन है एटी वन, इसका जब मैं Square निकालूंगी यानी कि एटी वन मल्टीप्लाई एटी वन करूंगी तो उसका Unit digit यानी कि लास्ट का डिजिट क्या आएगा। इसके लिए जनरली हम क्या करते हैं, एटी वन को एटी वन से मल्टीप्लाई करेंगे, उसका लास्ट का डिजिट देखेंगे और आंसर लिखेंगे। But that is a very long method. तो इसके लिए हम क्या करते हैं कि जो एटी वन का ही Unit digit है उसका ही हम Square फाइंड आउट करते हैं। एटी वन का Unit digit क्या है मेरे पास, वन। तो वन को मैं क्या करूँगी, वन मल्टीप्लाई वन यानी कि वन, तो आंसर मेरा क्या आ जाएगा, वन। यानी कि जब मैं एटी वन का Square फाइंड आउट करूँगी तो उसका भी Unit digit क्या आएगा, वन। सिमिलरली टू सेवेंटी टू, टू सेवेंटी टू का Unit digit क्या है, टू, यानी कि टू का Square क्या होता है, फोर। तो यानी कि जब मैं टू सेवेंटी टू का Square निकालूंगी तो उसका भी Unit digit क्या आएगा, फोर। आगे क्या है, सेवन नाइन्टी नाइन, नाइन क्या है Unit digit, तो नाइन का Square क्या हो जाएगा, एटी वन, और एटी वन का Unit digit क्या है, वन, तो वन क्या होगा हमारा आंसर। यानी कि जब मैं सेवन नाइन्टी नाइन का Square निकालूंगी यानी कि सेवन नाइन्टी नाइन को सेवन नाइन्टी नाइन से मल्टीप्लाई करूंगी तो आंसर का Unit digit भी क्या आएगा, वन। नेक्स्ट इज थ्री एट फाइव थ्री। अब थ्री क्या है इसका unit digit, so three multiply three is equals to nine, यानी कि इसके Square का Unit digit क्या आएगा, nine. Next is four, four multiply four is sixteen, sixteen का Unit digit क्या है, सिक्स, तो answer would be six. Next is two six three eight seven, seven क्या है Unit digit, तो सेवन का Square क्या है, फोर्टी नाइन, तो नाइन भी क्या होगा हमारा Unit digit.
Five two six nine eight, eight क्या है Unit digit, तो एट एट ज़ा सिक्सटी फोर, तो answer would be four. Next is nine nine eight eight zero, तो ज़ीरो क्या है unit digit, zero multiply zero that is zero. Next is one two seven nine six, six क्या है unit digit, six multiply six is equals to thirty six, तो answer would be six. Fine. Next is five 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 five, तो फाइव क्या है unit digit, five multiply five is twenty five, so five would be answer. ठीक। Next part is the following numbers are not perfect squares, why. हमारे पास ये सब नंबर्स गिवन हैं, ये परफेक्ट स्क्वायर्स नहीं हैं, ये हमें ऑलरेडी गिवन है, हमें इसका रीज़न बताना है। अब हमें पता है कि Perfect square हमेशा किस पे ख़त्म होते हैं, वन फोर नाइन सिक्स फाइव या इवन नंबर्स में अगर ज़ीरो हो। तो अब हम देख सकते हैं कि one zero five seven, seven क्या है Unit digit, इस ये ना तो वन है ना फोर ना नाइन सिक्स फाइव जीरो जीरो, इनमें से कोई भी डिजिट नहीं है। तो इसलिए हम रीज़न क्या लिखेंगे कि ये Perfect square इसलिए नहीं है because perfect square always end with one four nine six five and zero zero. Fine. Next में भी हम देख सकते हैं कि थ्री Unit digit है, one four nine six five zero zero में से कोई भी डिजिट नहीं है। इसमें भी देख लेते हैं, ये भी रीज़न सेम ही होगा, टू भी नहीं है Perfect square. अब इसमें देखते हैं थ्री ज़ीरोज़ हैं। मैंने आपको बताया था कि Perfect square होने के लिए इवन नंबर्स की जीरो होनी चाहिए, यानी कि टू हो सकती हैं, फोर हो सकती हैं, सिक्स हो सकती हैं। यहाँ पर क्या है, थ्री ज़ीरोज़ हैं, यानी कि ऑड नंबर की ज़ीरो है, इसलिए ये Perfect square नहीं है। टू भी नहीं है, इसमें भी थ्री ज़ीरोज़ हैं एंड इसमें भी सिंगल ज़ीरो है, यानी कि ऑड नंबर की ज़ीरो है। इसलिए हम सब में सेम रीज़न लिख सकते हैं कि Perfect square हमेशा इन नंबर्स पर ख़त्म होते हैं और इनमें से कोई भी डिजिट ऐसा नहीं है जिनके Unit digit इन सब में से हो, इसलिए ये Perfect square नहीं है। Next question is the square of which of the following would be odd number. इन सब में से किसका जो Square है, यानी कि जब मैं उसको दो बार मल्टीप्लाई करूंगी उनका जो Unit digit है या फिर उनका Square है वो ऑड नंबर आएगा। कैसे पता लगा सकते हैं हम, जैसे कि फोर थर्टी वन है, मुझे अगर इसके Square का Unit digit देखना है, कैसे देखूंगी, हमने फर्स्ट क्वेश्चन में भी करा है, वन लेंगे, वन का Square करेंगे तो क्या आएगा हमारा वन। फाइन, तो वन हमारे पास क्या है, ऑड नंबर है, यानी कि जब मैं फोर थर्टी वन का भी Square निकालूंगी तो मेरे पास उसका Unit digit क्या आएगा, वन आएगा, और वन हमें क्या पता है कि वो ऑड नंबर है। तो इसके आंसर में मैं क्या लिख दूंगी कि ये ऑड नंबर होगा। नेक्स्ट देखते हैं टू एट टू सिक्स। अब सिक्स क्या है Unit digit, जब मैं इसका Square निकालूंगी क्या आएगा, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स। इसका Unit digit क्या है सिक्स, और सिक्स मेरे पास क्या होता है, एक इवन नंबर होता है, यानी कि जब मैं टू एट टू सिक्स का Square निकालूंगी तो उसका भी Unit digit क्या आएगा सिक्स, और सिक्स मेरे पास क्या है ऑड नंबर नहीं है। तो यानी कि हमारे पास टू एट टू सिक्स का जो Square होगा ऑड नंबर नहीं होगा।
Next is seven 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 nine. इसका चेक करेंगे कैसे, नाइन लेंगे, नाइन का Square क्या होता है एट्टी वन, एट्टी वन में Unit digit क्या है वन, तो वन भी क्या है हमारे पास ऑड नंबर है, तो यानी कि सेवन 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 नाइन का जो Square होगा उसका Unit digit भी क्या होगा odd number. Next is eight two zero zero four, और फोर क्या है Unit digit, फोर का Square क्या होगा सिक्सटीन, सिक्सटीन का Unit digit क्या है सिक्स, और सिक्स क्या है हमारे पास इवन नंबर है, तो ये भी हमारे पास क्या हो जाएगा not an odd number. Fourth question is find the missing digits. अब मेरे पास देखिए क्या दिया है, इलेवन का square that is one two one, हमें पता है। आगे क्या है वन ज़ीरो वन का Square, उन्होंने वन टू वन तो गिवन किया है, लेकिन अगर एक ही ज़ीरो है तो उन्होंने टू से पहले भी एक ज़ीरो लगाई और टू के बाद भी। सिमिलरली वन ज़ीरो ज़ीरो वन का Square क्या है, वन टू वन पहले ही लिखा है, यहाँ पर अगर दो ज़ीरोज़ हैं तो यहाँ पर भी मैंने दो ज़ीरोज़ लगाई और यहाँ पर भी दो ज़ीरोज़ लगा दी। सिमिलरली आगे देखते हैं वन है, वन है, बीच में कितनी ज़ीरोज़ हैं फोर, तो यानी कि यहाँ पर भी फोर ज़ीरोज़ आएंगी और यहाँ पर भी फोर ज़ीरोज़ आएंगी, तो हम लगा देते हैं डबल ज़ीरो डबल ज़ीरो, इधर भी क्या लगाते हैं double zero and double zero. अब देखिए one double zero double zero double zero one का Square, यानी कि मेरे पास वन टू वन तो ऑलरेडी होगा, बट कितने ज़ीरोज़ हैं सिक्स, तो मैंने यहाँ पर भी क्या लगा दी सिक्स ज़ीरोज़ और इधर भी क्या लगा दी six zeros. Fine. Next question भी हमारा कुछ इसी तरह ही है, फाइंड द मिसिंग नंबर्स। अब यहाँ पर क्या है इलेवन का square one two one, we all know. आगे क्या है देखिए वन ज़ीरो वन का Square. अब हम इसमें रिलेशन फाइंड आउट करते हैं क्या है। देखो हमारे पास वन कितने टाइम्स गिवन है टू टाइम्स, तो मैं वन से चली टू तक चली और वन पे वापस आ गई। आगे देखते हैं वन कितने टाइम्स हैं थ्री टाइम्स, तो मैं वन पे गई टू पे गई थ्री पे गई और वापस से टू फिर वन। अब यहाँ पर वन कितने टाइम है फोर टाइम्स, तो मैं वन से चलूँगी फिर टू पे थ्री फोर। अब मेरे को वापस जाना है तो three two and then one. जितने हमारे पास वंस होंगे वहाँ तक हम अपना डिजिट ले जाएंगे। अब यहाँ देखते हैं वन टू थ्री फोर फाइव, यानी कि ये फाइव तक गया है और उसके बाद वापस हो गए हैं, तो यानी कि फाइव तक गए हैं तो हमारे पास वन कितने टाइम्स होंगे फाइव टाइम्स। तो मैं क्या लिखूँगी one zero one zero one zero one zero and one का Square. फाइन, कि मेरे पास फाइव तक डिजिट थे तो मैंने वन भी कितने टाइम्स ले लिया five times. Question is find the missing numbers. अब हमें इसमें रिलेशन फाइंड आउट करना है, कैसे निकाल सकते हैं। देखो हमें कैसे पता लग रहा है वन टू, टू वन ज़ा टू, टू प्लस वन थ्री, नेक्स्ट टू थ्री ज़ा सिक्स, सिक्स प्लस वन सेवन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व प्लस वन थर्टीन। यहाँ पे कैसे कर सकते हैं फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी का square and twenty plus one is twenty one. Next is five and thirty, यानी कि यहाँ पर कौन सा डिजिट लिखें कि हमारे पास थर्टी आए। तो यहाँ हम क्या लिख सकते हैं, सिक्स का Square यानी कि फाइव सिक्स ज़ा thirty, thirty plus one thirty one. Next is six seven ज़ा forty two and forty two plus one is forty three का Square. फाइन।